तो फाइनली आप लोगों को इन्फॉर्म कर दे कि आपका इंडियन एयरफोर्स का अग्निवीर का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। जाकर आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट है जो सीएसबी का, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे, क्लिक करके आप सीधे अपना ईमेल आईडी पासवर्ड डालिएगा। कैप्चा फिलअप करने के बाद रिजल्ट को वहाँ पर आप रिजल्ट वाला सेक्शन पर क्लिक करके रिजल्ट को देख सकते हैं। कट ऑफ का अगर हम बात करें, कल आपको हम क्लियर बता दिए थे कि रिजल्ट आपका आज या तो कल आ जाना चाहिए, क्योंकि 20 दिन तक यानी कि 20 दिन के पहले रिजल्ट एयरफोर्स ने जारी किया है, वही आपका हुआ, आपका रिजल्ट आ गया आज। और 25 फरवरी आपका फेज सेकेंड का डेट होगा, 25 तारीख से आपका फेज सेकेंड चालू हो जाएगा, ठीक है। अब ये आपका मार्च के फर्स्ट वीक तक जाता है या फरवरी में एंड करेंगे, आप लोग बताइएगा कि आपका डेट यानी कि फेज सेकेंड का डेट क्या है, कौन सा एएससी आपको प्रेफर किया गया है, वो ज़रूर आप लोग कमेंट्स में लिखिएगा। कट ऑफ का बात करें, ग्रुप एक्स का जो लगा है 39.5 एंड वाई ग्रुप का 40.5 आपका नॉर्मलाइजेशन के बाद आपका इतना कट ऑफ लगा है, बहुत ज़्यादा हाई कट ऑफ है। इतना कट ऑफ हम उम्मीद कर रहे थे मेरिट में आपका जा सकता है, फाइनल मेरिट में, लेकिन ये शुरू में ही इतना कट ऑफ 39.5, एक्स का वाई का 40.5 आपका नॉर्मलाइजेशन के बाद इतना आपका ये कट ऑफ लगा है। और जीतू का सिलेक्शन हो चुका है, इनका मार्क्स है 44.5, ठीक। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपका, ठीक है। अगर आपको फेज सेकंड का अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप लोग करेंगे नीचे आपका add additional details to download phase second admit card, ठीक है। तो आप अपना एडिशनल डिटेल्स को यहाँ पर फिलअप करेंगे, उसके बाद ही आप फेज सेकंड का अपना एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे। तो ये आप भर लीजिएगा, दिक्कत होगा तो नीचे टेलीग्राम का लिंक हम दे दिए हैं अपना, ठीक है। तो टेलीग्राम का लिंक दे दिए हैं ग्रुप का, जाइए ज्वाइन करिए टेलीग्राम को। अब आपका मस्ट हो गया टेलीग्राम को ज्वाइन करना, क्योंकि बस 10 दिन का टाइम है। अगर आप चाहते हैं कि फेज सेकेंड को पास करें तो नीचे टेलीग्राम का लिंक है, सीरियस है। अगर आपको नीली वर्दी से प्यार है तो आप ज्वाइन करिए और मेरे साथ जुड़ जाइए फेज सेकेंड का इस सफ़र में 10 दिन का, क्योंकि बहुत ही मतलब कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ से आप एक मिनट भी अपना गंवा नहीं सकते हैं, इतना जान लीजिए अगर आपका रिजल्ट निकला है तो। तो यहाँ पर ऐड एडिशनल डिटेल को फिल करिए और अपना एडमिट कार्ड को डाउनलोड करिए और आप बताइए कि आपका कौन सा एएससी मिला, किस डेट को फेज सेकंड होने वाला है। और नीचे टेलीग्राम का लिंक है, डिस्क्रिप्शन में, कमेंट्स में पिन करेंगे, ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट किए हैं तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, क्योंकि आप लोगों के लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट चैनल है। और लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। अगर आपसे डाउनलोड नहीं हो रहा तो उस पर भी हम वीडियो बनाएंगे कि कैसे आप लोग अपना एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे। वैसे अब सबको पता है कि अपना आईडी पासवर्ड डालना है, डाउनलोड करना है, ठीक है। आप लोग एक बार चेक कर लीजिए, दिक्कत होगा, साइट अभी स्लो चल रहा है, हो सकता है कि आपको थोड़ा देरी लग जाए अपना रिजल्ट को चेक करने में, कोई मतलब घबराना नहीं है, ठीक है। आपका आराम से रिजल्ट आप लोग देखिएगा, साइट बाद में धीरे धीरे स्लो हो जाएगा जब सारे लड़के चेक कर, मतलब कि अभी देखो क्या है कि अचानक से क्राउड जाएगा, साइट आपका डाउन जाएगा, तो उसको लेकर आपको ज़्यादा ये नहीं करना है, ठीक। बस चेक कर लीजिएगा आप लोग और अपना बताइएगा कि आपका सिलेक्शन हुआ या नहीं हुआ, ठीक है।